दिश्वभार्ति के उपाचारिय स्रीमान विद्धूर्च चक्रवर्ति जी इस सभागार के अंदर उपस्तित अध्यापग्गान और बाकी सारे यहां बदारे हुए भाहियों और बेनों मेरा मन पुर्वक आप सबको नमस्कार अभी जैसे विद्धूर्च चक्रवर्ति जी ने बताया कि विश्वभार्ति सोव साल पूरे करने जा रही है और एक साल तक विश्वभार्ति इसके अलग-अलग कारेक्रमों का आयोजन करेगी है मैं चक्रवर्ति जी को कहना चाहता हूं कि जब इसकी स्थापना की होगी तब भी कोई संकल्ब किया होगा और आज सो साल पूरे होने जा रहे हैं तब भी एक आप संकल्ब करिए कि बंगाल के अंदर विचार परिवर्तन और यह जो अभी ही जिटों ने जिक्र किया इस तरह की घटना कम से कम सांतिनी के तन के साथ न हो इस प्रकार की पूरे बंगाल के अंदर सांतिरी केतन से विचार उठे और पूरे बंगाल के अंदर गुरु अरे टागोर का विचार फिर से इत्मार नव पल्लमीत होकर निकले ये विश्वभर्ती ने संकल प्रेदा चाहिए आज मेरे लिए बड़ी सोभाग्य की बात है डेश और विदेश के और विशेशकर भारत वर्ष के इस्या कंड़ी सभी लोगों के लिए गुरु अर्टाबोर सांतिनी के तन और विश्वभारती हम में साथ सम्मोहन के के अंदर रही है वो अपने आपकी और सब को खींचते हयाकर सिर्थ करते है और आज मेरा सोभाग्य है कि बहुत देर से मगर आज मुझे यहाने का सोभाग्य मिला और आप सभी ने मेरा बहुत अच्छे से स्वागत किया रविंद्र संभीत के कारेक्रम से भी मन और आत्मा दोनों को सांति मिले इस प्रकार से बहुत अच्छा परफोमंस भी देखा इसलिए मैं उपाचार्य जी और सभी लोगों का मन से साधुवाद देता हूँ और आप सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ यह जो बांगला देश बवन है इसका अभी अभी हमारे प्रधान मंत्री जी ने लोकारपण किया था और गुरुदेव टागोर ही एक ऐसे व्यक्ति है विश्वभर के अंदर जिनकी दो रचनाए दो देश के राष्टगान के रुप में संभानी हूँ और कोई ऐसी व्यक्ति नहीं है एक ही कवी की दो रचनाए दो अलग-अलग देशों के राष्टगान के लुप में से लिए यह बहुत बड़ी बात है विचार का संस्कूति का संसकार का कला का दाइरा कितना बड़ा है वह इससे साबीत है परसे बंगाल में हमेशा से इस देश की संसकूति क्विरासन की बात हो इस देश की कलाओ की परंपरा की बात हो इस देश में नई सोच को पल्लवीत करने की बात हो यह आजादी की लड़ाई हो हर शेत्र के अंदर बंगाल देश से पचास साल आगे रहा और धेर सारे बंगाल के सपूतों ने भारत को आगे बढ़ाने के लिए और विशेश कर उनीस्वी सदी में जो एक लव जागरन हुआ इसमें बहुत बढ़ा योगदान बंगाल के धेर सारे सपूतों करने चाहे वो राजा राम मोहन राय हो चाहे पंकिम चंद्र चतोपाध्याजी हो स्री अरविंध हो विविकानन्द हो राम पुष्णप्रवंस हो चैतन्य महाप्रभु हो स्वामि प्रणवान निंदी हो सुभास्वागु हो अने लोगु नहीं अने शेत्र केंदर भारत की विरासत को समरूत करने का काम क्या और वो आकास गंगा का एक महत्यकून तेजस् गुरुदेव टागोर की विचार का प्रभाव और उनके व्यक्तितों की महांता इस बात से भी जानी जाती है कि आजादी के लड़ाई के अंदर कि इस देश के दो महापूर्से के बीच में विचार का बड़ा मध्वित महत्मा घांदी और सुभास्वागु मगरें दोनों गुरुवर टागोर से भ्रेणा लिए यह दिखाता है कि इनके विचार की व्यापकता कितनी जाये सोच कोई भी हो कोई भी समस्या हो इसका समाधान टागोर के विचार से निलता था और गुरुदेव के विचार ने आजादी के आंदोलन को भी बहुत गति दो और महात्मा गांदी का भारत की आत्मा को पहचाननाई का जो प्रयास था वो प्रयास अगर महात्मा लांदी और गुरुदेव के बीच में संपर्क ना था तो कभी समाप्त नोग था भारत की आत्मा को महात्मा समझ पाए इसका एक ही कारण है कि गुरुदेव के वो संपर्क में थे बार बार सांतिनी केतन में आते थे गुरुदेव नहीं रहे तम भी आये चाहे वो ससस्त्रव राष्टे से आजादी लेने वाले लोग हो चाहे अनिसत्र आंदोलन से आजादी लेने वाले लोग हो सब सांथिनी केतन को अपना प्रेणा स्थान मानते जैसे अभी उपाचारिय जी ने बताया कि डिसिम्बर 1921 में विश्वभार्ती की स्थापना हुई मगर उसकी सुरुवार्त उपाचारिय आश्रम के रूपिया वो 1901 से आज तक की पूरी यात्रा वो यात्रा भारत के समाज जीवन के अंदर भारत के कला जीवन की यात्रा को भारत की संसकार यात्रा को बहुत बड़ा योगदान देने वाली यात्रा नहीं है और सबसे बड़ा योगदान भारत की सिक्सा पद्धदी को एक आधार भूत विचार लेने का काम ये सांतिनी के तन्य और विश्वधरती में किया है हमारी मुल्ख सिक्सा पद्धदी जिसमें काहीं भी कुछ भी संकेर नहीं था जब गुरुदेलने शिक्सा पर अपने विचार रखे तब कहा कि सिक्सा काम ही ही होना चाहिए कि इथार्ध के अभए बना दे हैं उसके विचारों को खुला कर दे हैं और उसका सर्वोच्च दे होना चाहिए कि वो यधार्द के समीब चना दे हैं अपने अंदर के मानवी को वो इतनी उंचाही पर ले जाए कि इसके लिए देश की सिमाय भासाओं की मर्यादा संस्कूतियों के बंधन कह पर न दिख पाएं इस प्रकार का सिक्सा का मुल उडेश होना चेह हैं आज देश बर में इस उडेश की परिपूर्ती तो होती हुई नहीं दिखती है मगर घोर अंदेरी रात में चमकती विजली जबाती है तब एक आसा का संचार होता है ऐसी आसा का संचार आज भी ये व और इसलिए ये संस्ता से अप्यक्सित है कि महारसी देव ठापूर ने जब इसकी स्थापना करी ब्रह्मचरे आश्रम के रुप में तब हमारे सारे अजारों वर्ष के चिंदन को ध्यान में रखकर करी और गुर्देव टागों ने जब विश्वभारती की सुरुवात करी तब उस समय के सांप्रत समय में हमारी परंपराओं को हमारे ज्यान को हमारी जीवन पद्दती को आज के समय में किस प्रकाल से ढ़ला जा सकता है इसके अंदर घ्रामे निवकास को दोड़ा कोउपरेटिव को दोड़ा कुशी को दोड़ा आज पास के देशों की साथ संस्कूरती के सामन जेस्य से कुई सुरुवात की और उन्होंने एक नया आयाम हमें दिया एक नया विचार दिया ते तीन अलग-अलग महत्वपून जब उसे गुजरते हुए आज विश्वभार्दी यहां पर है वैसे तो 1851, 1901 और 1951 में युनिवर्सिटी बन्या यह पूरी याक्रा सबन तभी माने जाएगी कि यहां से जो विचार निकलता है, वो विचार हमारी सिखसा पध्वधी के अंदर भी कुछ ऐसे बढ़लाव लाए कि सिखसा के उध्येस जो गुर्देव के हमें दिये, रागोर ने हमें दिये, वो सिखसा के उध्येस अनसले दिकर पाए विलास, मो से मुक्त, प्राणवान आनन को केंडर में रखकर ही सिख्रा का विचार किया जbourne सकता है दबाव से मुक्त होकर, समी प्रकाप के सामाजिक बंधनों से मुक्त होकर, आनन के साथ रह सके, ऐसे व्यक्तितों का निर्मान ही सिख्षा का उदियस हो सकता है। और यथार्थ को जानने की यात्रा कभी भी रूके नहीं, ऐसे विध्यार्थी को भी निर्मान करना ही सिख्षा का उदियस हो सकता है। गुरुदेव के जीवन से हमने ये भी सिखने की जरूर थे, कि गुरुदेव ने अंतर तक अपने अंदर का विध्यार्थी को मढ़ने निर्माना ही। कोई वक्ती सक्तर साल की उमर में चित्रकला की सुरुवार करता है होई, अपने देज त्यागने की से बेले तीन असार्जे ज्यादा अच्छे पेंटिंग समाज को दे कर दाता है। वो बताता है कि उनके अंदर का विध्यार्थी अनिच्च तक जीली था। और यही सिक्षा का उडेश, सिक्षा कोई कालखंड के साथ जीवन के एक छोटे हिस्चे के साथ जुड़ी नहीं होनी चाहिए। सिक्षा जीवन के आश्री साथ तक चलनी चाहिए। विध्यार्थी का जीवन जीवन जितना ही लंबा होना चाहिए। और इसमें से जो अमरूप निकलता है वो ही समाज को आगे ली जाता है। एक और दो विश्व भार्ती के माध्यम से भार्तिय धर्म, धर्जन, साहित्य, संगीत, कला, उसके संडक्षन और संवर्धन की यहां पर व्यवस्ता की दी। और जो हमारे वेदों का मुल मंत्र है, विश्व बंदूत्व का मंत्र, वो मंत्र को ध्यान में रगकर यूरोपियन और बहुत सारी देशों की भासाओं को, साहित्यों को, वहां के धर्म को, दर्शन को, हमारे साथ सामाजन से बनाने का भी यहां पर एक माहोल बनाएगा एक व्यवस्ता खड़ी और हमारा मंत्रप सर्वे भृवन्तु सुखिनर सर्वे भृवन्तु मिरामय इसको चरितार्ज करने के लिए एक राष्टा प्रसस्त करने का अध्याम गुरुम देव ने किया चीनी संस्कूति चीन की भासा के अध्यान के लिए 1937 में यहां पर शुरुवात की गई हिंडी की भासा के लिए भी यहां पर शुरुवात की गई मैं मानता हूँ यह उनकी दूर द्रस्टी को बताता है पुरुदेर कबिर दास और बाउल गाय लालन साह से हमेशा प्रभावित रही और आप कबीर और बाउल गाय लालन साह के व्यक्टितों को समझेंगे तो जाती, धर्म, वर्ण इससे उपर उठे हुए लोग थी उन्होंने हमेशा व्यक्ति की योग्यता को महत्व दिया व्यक्ति कहां से आता है, कहां से आया है इसको कभी महत्व ने दिया और इक महत्वपुन मानवता का संदेश गुरुदेव ने यही से आगे बढ़ाया गुरुदेव हमेशा मानते थे कि भार्ती इत्यास को भार्ती अध्रष्टिकॉर्ण से देखना जाए किसी भी देश का इत्यास कोई और सब्यता इसका मुल्यांकन इतने अच्छे से नहीं कर सकती विवेच ना कर सकती है परन्तु इत्यास को समझने की जहां तक बात है द्रष्टिकॉर्ण भारत का ही हुना थे उनकी मान्यता थी कि जब तक रामिन विकास की परिकल्पना को फिर से हम तरो ताजा नहीं करेंगे इसको आधूनिक तरीके से आगे नहीं बढ़ाएंगे ये देश के अर्थ तंदर का विकास नहीं हो सकता और इसी लिए यहां पर उन्होंने शुरुआते गी जर्म, घर्षन, सिक्सा, साहित्य कला और स्रीनी के तन के अंदर कुशी, ग्रामिनिकास, सहकारिता ये सारे मूतों की सुभवाती और जहां पर हस्तसिर्प, स्वास, सफाई, कॉपरेटिव ये सारी चीजों को भी आगे बढ़ाने का काम किया मैं इतना मानता हूँ कि ये जो गुरुदेव ने परंपरा करी है, गुरुदेव टागोर ने जो परंपरा करी है, आगे बढ़ाई है, इसको आगे बढ़ाने का दाहित्व, मेरे सामने बैठे हुए लोगों कार। कहीं हम कहीं पर भी किसी भी प्रकार की संकेन तासे में भसे बगर, खुले मन से, सब दिसाओं से, अच्छे विचार स्विकार में की, खुले मन के साथ, विस्व भार्ती को आगे बढ़ाएंगे, तो मैं मानता हूँ वो अपने उद्यसों को निश्शीत रूप से परिपू उपन्यास्त, नाटक, कहानी, निवन और घज हो या पद हो, कुछ तुष्ट साहित्यती रचना करना है, और इसके साथ साथ, इतनी बड़ी संस्था की भी निर्मिती करना है, मैं मानता हूँ ए बहुत बड़ी बात है, गुरी देव को नोबल क्राइज मिलकर, उनकी साहित इसके रचना को किसी ने अखनोलेज नहीं किया, मैं मानता हूँ गुरुदेल को नोबल प्राइज देकर, नोबल प्राइज ने अपने आपको अखनोलेज कर दिया है, कि वह अखना है, और तागोर की एक पूर्ण राष्टर की जो सोच उसको भी यही से पिर से एक बार आ मैं गुजरात से हारा हूँ, अभी राध्मितिक लोग मुझे बहुत गुजरात की कानव बदनाम करने का भी प्रयास कर रहे कि गुजरात से आकर बंदाल में मैं प्रवास कड़ा हूँ, मगर मैं उनको कोई जवाब इस पवित्र मन से देना निक चाहता हूँ, अगर उन्होंने अम्दाबाद का प्रवास किया था, सत्यंद्रना टागोद अम्दाल सहर के कमिश्णर थी, और वहां गुर्देव लंबे सबय रहे भी, और जब गांदी जी गुजराती साहिक्य परिशत के अध्यक्स बने, तब उसका तीन दिन का एक सम्मेलन हुआ था, जिसम करने का काम था, तब वह सम्मेलन के अध्यक्स का करने के लिए उन्होंने गुर्देव को चुना था, और गुर्देव गुजरात गए भी थे, और गुजरात साहिक्य परिशत के तीन दिन के सम्मेलन के अध्यक्स के अधर उन्होंने योगदान भी था, और सत्यंद्रना ट में इतना ही कहना चाहता हूं इतों कि ये विश्व भार्ती में देश से देश को बहुत प्लोग दिये हैं अवनिंद्रना टागोर यहीं जुड़े रहें महास्वेता देवी ननला र्गोज गायत्रे देवी सत्यजीत रे और राम किंकर बेश इंदीरा गांडी भी यहां काफी समय बिताया विनूत भी हरी मुकर जी धेल सारे लोग जिन्होंने देश को अलग-अलग भुदाओं में अलग-अलग सेत्रों में प्लिट किया वो यहां से जुड़े रहे हैं हमने स्वावे साल में संकल्प में करना चाहिए यह परंपरा रुपके नहीं कोई पचास साल के बाद डेड़ सो भी जहनती मनाएगा तो सवा से डेड़ सो के बीच में भी क्या हम दस यह से लोग दे सकते हैं जो किसी भी सेत्रक में देश को करेंगे कि टागोड की बिचार को देश भर में इंस्ट्ट did Sakaru के समात जीवन का हमारे विचार प्रभा का एक हिस्सा मना लाएंगे करने को तो कोई भी कर सकता है अगर विश्वाभार्ती से ज्यादा उप्युकक्त अतंस्ठान की काम करने ने के लिए और में विश्वभारती के लिए सहे नहीं कुछ कर पाया ह। आप लोग यहां पर बहुत कुछ करते हो। परतु मेरा मानना है कि हमने सभी प्रकार के विचारों को अलग अलग प्रकार के विचारों को प्याग कर विश्व भार्दी के स्थापना का जो उद्येस है इसके आधार पर फिर से एक बार विश्व भार्दी को स्ववे साल के बाद आगे बढ़ाने का संकर्ण के स्ववे स फिला है वो फिर से एक बाद चालू हो जाएगा और देश के समाज जीवन को कंटिबिट करने वाले गो यही महांस जव्य से यही संस्ता से यही टागों के विचा से बाहर आएंगे ऐसी उच्छे सब्दा है कुछ कोई लंबी बात नहीं करनी है आज मैं यहां तो मेरे मन की सांती के लिए आया था मगर उपाचारिय जी ने बहुत मन से स्वागत किया इसके लिए मैं उनका और विष्वभाति की पूरी टीम का जदाय से अभार व्यक्त करता हूं सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले